Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th का Dust of snow पोएम जो कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा लिखा गया है उसका समरी देखेंगे। सबसे पहले फर्स्ट स्टैंजा का हम लोग समरी देखेंगे। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. इस कविता में देखेंगे कि जो पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट है कितने अच्छे तरीके से सुंदरता के साथ इस पोएम को डिस्क्राइब किए हुए हैं। इस पोएम में जो पोएट हैं वो बता रहे हैं कि एक सिंपल सा मोमेंट भी होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि उसका जो सिग्निफिकेंस होता है, उसका जो इंपॉर्टेंस होता है बहुत ज्यादा होता है। इस कविता में पोएट ने क्रो और हेमलॉक ट्री को मेंशन किया है। जो क्रो यहाँ पे है वो सॉरोफुल मूड को रिप्रेजेंट कर रहा है, डिप्रेसिव मूड को रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो हेमलॉक ट्री है वो एक पॉइजनस ट्री है और पॉइजन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये दोनों चीज, ये हेमलॉक ट्री और क्रो, ये सिग्निफाई कर रहा है कि जो पोएट है वो अच्छे मूड में नहीं है और उसी की वजह से वो अंधकार रूपी बातें कर रहे हैं, डिप्रेसिव बातें, और नेचर के उस बिटर साइड के बारे में बात किए हैं जिसके वजह से उनका मूड खराब हो चुका है। He was not in a good mood. Second stanza में हम लोग देखेंगे has given my heart change of mood and saved some part of the day I rue. Poet कहते हैं कि एक दिन वो बहुत ज्यादा दुखित थे, डिप्रेसिव थे और हेमलॉक ट्री के नीचे बैठे हुए थे। एक कौवा आता है और उसी पेड़ पे बैठ जाता है जिस पेड़ के नीचे वो बैठे होते हैं, और उस पेड़ पे बैठने के बाद जो डाल होता है उस डाल को वो हिलाता है और जो डाल पे स्नो का जो डस्ट रहता है वो पोएट के शरीर पे गिरने लगता है। और ये छोटा सा और सिंपल सा एक्शन जो हुआ उसके कारण पोएट का मूड चेंज हो गया। उनको ये रियलाइज होता है कि उन्होंने अपने एक दिन का जो हिस्सा था वो वेस्ट कर दिया है और झूठ मूठ का वो अपने दुख में गुम हो गए थे। लेकिन जब उनका मूड बदल गया तो उनको रियलाइज हुआ कि एक दिन में जितने देर के लिए मैं दुख को ढो रहा था और दुख में गुम हो गया था और अब जाके मूड सही हुआ है, तो इसके बाद जो बचा हुआ दिन है उसको हम यूटिलाइज कर लेते हैं और कुछ यूजफुल एक्टिविटी में यूटिलाइज कर लेते हैं। जो उनका दुख था वो पूरी तरीके से गायब हो गया जब उनके ऊपर स्नो डस्ट पड़ा। उनका जो स्पिरिट था, जो उनका जुनून था, वो फिर से रिवाइव्ड हो गया और वो एकदम रेडी हो गए अपने जो बचा हुआ दिन था उसको यूटिलाइज करने के लिए। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि इस पोएम का सेंट्रल आइडिया क्या है। मुख्यतः इस क-, कविता में रॉबर्ट फ्रॉस्ट बता रहे हैं कि कभी-कभी हमारी जिंदगी में बहुत बुरा वक्त आ जाता है, लेकिन उससे हमें घबराना नहीं चाहिए। कुछ छोटे-छोटे अच्छे से काम जब हो जाते हैं और कुछ आकस्मिक घटनाएं घटित हो जाती हैं, वो भी पॉजिटिव सेंस में, वो क्वाइट अमेजिंग होती है। जो इस कविता में क्रो है और हेमलॉक ट्री है, एक्चुअल में ये बैड साइन माने जाते हैं, क्योंकि अगर हेमलॉक ट्री और क्रो की बात की जाती है तो नॉर्मली लोग यही बिलीव करते हैं कि कुछ गलत होने वाला है। इस कविता में कवि कहते हैं I think, ये जो वर्ड I think है ना, ये स्वयं में ही दुख व्यक्त कर रहा है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि उनका मन बहुत दुखित है और यही कारण होता है कि वो अपने घर से निकल के बाहर स्नो में घूमने आए हुए होते हैं। लेकिन घूमने की वजह से भी उनका मन सही नहीं होता है। जब वो हेमलॉक ट्री के नीचे जाके बैठते हैं तब तक जो कौवा होता है वो उस हेमलॉक ट्री के डाल को हिलाता है और जो स्नो उस पेड़ पे रहता है वो इनके शरीर पे गिरता है, इनके बदन पे गिरता है और बस वहीं से उनका मूड बदल जाता है। ये जो पोएम है ये हम सभी को एक मैसेज दे रहा है कि हम सभी को कभी भी नकारात्मक नहीं होना चाहिए, नेगेटिव थिंकर नहीं होना चाहिए। हमें हमेशा बेस्ट के लिए होप करना चाहिए, उम्मीद करना चाहिए। जैसे कि जैसे नेगेटिव और नेगेटिव मैथमेटिक्स में जुड़ के पॉजिटिव होता है, उसी प्रकार से अपने जीवन में भी हम लोग जब भी किसी ऐसे बुरे समय में फंस जाए या बुरे वक्त में फंस जाए तो उस समय भी उस बुरे वक्त को पॉजिटिवली इंजॉय करना चाहिए। जो वो नेगेटिविटी उस बुरे समय में रहेगा वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगा और उस समय आपको बहुत सुकून महसूस होगा। और यहाँ पे आपका ये पोयम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.